एक बार एक पंची समुंद्र में से चोंच से पानी बाहर निकाल रहा था दूसरे ने पूछा भाई ये तू क्या कर रहा है पहला बोला समुंद्र ने मेरे बच्चे डुबो दिये हैं अब तो इसे सुखा कर ही मानूगा या सुन दूसरा बोला भाई तेरे से क्या समुन्ध सुखेगा तू चोटा सा और समुन्ध रितना विशाल तेरा पूरा चीवन निकल जाएगा पहला बोला देना है तो साथ दे सिर्थ सला नहीं चाहिए या सुन दूसरा पंची भी साथ लग गया ऐसे हजारों पंची आते गए और दूसरों को कहते गए सला नहीं साथ चाहिए या देख भगवान विश्णु के वहन गरूर जी ने भी इस काम के लिए चाने का मन बनाया भगवान बोले तू कहा जा रहा है तू गया तू मेरा काम दुख जाएगा तुम पंचीयों से समुंद्र वैसे भी सूखने वाला नहीं है गरूर बोला भगवान सला नहीं साथ चाहिए फिर क्या ऐसा सुन भगवान विश्णु भी समुंद्र सुखाने आ गए भगवान के आते ही समुंद्र दर गया और उस बच्ची के बच्चे को लोटा दिया आज इस संकट के समय में भी देश को हमारी सला नहीं साथ की जरूरत है आज सरकार को कोजने वाले नहीं समाज के साथ खड़े होकर सेवा करने वाले लोगों की जरूरत है इसलिए सला नहीं साथ देए जो साथ देदे सारा भारत तो फिर मुश्कुराएगा भारत